नमस्कार, एसडीवी News में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा और मेरे साथ मौजूद हैं अजय पत्रकार जी। अजय पत्रकार जी, Manipur की स्थिति देखकर दिल रो रहा है, मन व्यथित है और कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि इंसान क्या करे Manipur में जो दरिंदगी हो रही है। लेकिन सर क्या लगता है इस पर, क्या ममता बनर्जी की भाषा जो है वो शोभनीय है? उस ममता की जिन्होंने पश्चिम बंगाल में हिंसा की सारी हदें पार कराई। और देखिए क्या कह रही हैं, एक बार मैं पढ़कर सुना देती हूं। मैं चाहूंगी हमारे जितने दर्शक हैं वो कमेंट करके बताएं कि क्या ममता बनर्जी पर ये सारी बातें शोभनीय हैं जिन्होंने पश्चिम बंगाल की पूरी तस्वीर पलट दी है। देखिए क्या कह रहे हैं, दिल रो रहा है, मन व्यथित है, BJP हमें गाली देती है और लेकिन उन महिलाओं के बारे में BJP का क्या कहना है। ममता ने कहा भारत अत्याचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है, भारत Manipur के पक्ष में है, हम कुछ मुख्यमंत्रियों के साथ Manipur का दौरा करने वाले हैं, अगर सभी पार्टियां चाहेंगी तो ऐसा होगा। हालांकि मैंने केंद्र को लिख दिया है लेकिन केंद्र मुझे वहां अनुमति नहीं दे रही है, ये ममता ने कहा है। तो अब भाजपा प्रदेश अध्यक्ष पश्चिम बंगाल के सुकांत मजूमदार काफी अटैकिंग मोड में रहते हैं। उन्होंने कहा है कि ममता तब कहां थी जब पश्चिम बंगाल में हिंसा हो रही थी, ममता तब कहां थी जब महिलाओं पर हिंसा हो रही थी। सर ये बताइए, इन पूरे तथ्यों को मिलाकर देखें तो ममता अभी कौन सी रोटी सेकने के लिए मजबूर हो गई हैं?
देखिए, बात Manipur की घटना की अभी की है और मैं ये बता दे रहा हूँ, Manipur की घटना की अभी की ये घटना है।
हाँ।
इसके पहले इतना बलात्कार खासतौर से बंगाल, पश्चिमी बंगाल में हो रहा, उसमें ममता बनर्जी कुछ नहीं बोली।
हम्म।
जितना पश्चिम बंगाल में अत्याचार हो रहा है उतना कभी नहीं हुआ। मतलब ये स्थिति रही कि 1400 वोट हैं और 2500 वोट उसमें पड़े दिखलाए गए। टोटल बूथ में 1400 वोट हैं और 2500। इतनी भयंकर बेईमानी, महिलाओं के साथ इतनी बदतमीजी, इतना बलात्कार हुआ है, इतना वो कि पूछे नहीं। और उसके लिए कौन ने अभी एक महिला वहाँ से जीत गई थी, उसके बाद उसने हाई कोर्ट में अपील भी की है। इनके बीडीओ ने क्या किया कि उसको दूसरे विधायक ने उसको हड़काया बीडीओ को, और वो जीत गई जो महिला, उसकी जगह इन्होंने अपनी पार्टी टीएमसी का जिता दिया। एक कम्युनिस्ट पार्टी के कार्यकर्ता, Congress कार्यकर्ता वहाँ मारा जा रहा है।
हम्म। ठीक है।
अधीर रंजन बेचारे इस बात को कह रहे हैं, कम्युनिस्ट लगातार कह रहे हैं कि वहाँ पे इतना बड़ा अत्याचार कभी नहीं हुआ है महिलाओं के साथ।
हम्म।
और ममता बनर्जी को और तमाम जगह का नहीं दिखाया। दिल्ली में एक साक्षी कांड हुआ, उसमें ममता बनर्जी की आवाज़ नहीं निकली, साक्षी कांड में नहीं निकली।
हाँ। जी।
ममता बनर्जी की आवाज़ अभी और मामलों में नहीं निकली, नूपुर शर्मा वाले में ममता बनर्जी की आवाज़ नहीं निकली, पक्ष है विपक्ष किसी में बोलती, मगर इसमें बोल पड़ी। और वहाँ जाने के लिए क्यों इनको जाने को मिले? आप पहले वहीं हो आइए। बड़े अफसोस की बात है, ममता बनर्जी आज जहाँ जहाँ गई हैं अपने घायल कार्यकर्ताओं के यहाँ गई हैं, जिन्होंने शस्त्रों से उनसे लैस होकर के हमला किया वोट डालने वालों पर, और वो घायल हुए।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। हम्म।
क्योंकि उन्होंने हमला किया तो हमले वाले भी, हमलावर भी अधिकतर घायल होते हैं, तो उनको जाके पचास पचास हज़ार रुपया सरकार के अनुदान से दे रही हैं।
हम्म।
और जितने रेप की घटनाएं और वहाँ कंप्लेन नहीं हो सकती, रेप का मुकदमा बंगाल में लिखा नहीं जाता है। अब आपको बता रहे हैं जो Manipur की घटना है, इसको समझ लीजिए क्या है कि इसमें लोग मुख्यमंत्री को हटाने के बाद, क्या मुख्यमंत्री को हटाने के बाद समस्या सॉल्व हो जाएगी?
बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ।
ये घटना पूर्व नियोजित है, एक साजिश है। मैं आपको बता रहा हूँ, जब भी सत्र होता है तो उसके पहले ये सब मामले उठाए। ये घटना मई की है, चार मई की, और चार मई की घटना है।
बिल्कुल, हाँ।
इस घटना में आपको सबसे बड़ी जो बात बतला दें कि ये जहाँ की घटना है कांगपोकली की, तो उसमें लगभग नौ सौ एक हज़ार लोग ने थाना नाग नांगपोक्स में के पास में कुकी जनजाति की दो महिलाओं को के घुमाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये वीडियो भी सब जगह चल रहा है। को कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया। और ताजुब की बात यह है कि आज Modi जी सोनिया जी से मिले, तो Modi जी जब भी सत्र चालू होता है तो Modi जी जब आते हैं तो वो एक एक करके लोगों से मिलते हैं।
हम्म।
सोनिया जी से इसलिए मिले, सोनिया जी को अभी इमरजेंसी लैंडिंग मध्य प्रदेश में करनी पड़ी, इसलिए लोगों ने क्या अफवाह उड़ा दी, इसलिए मिले।
हाँ, हाँ।
इसलिए क्यों मिलेंगे? क्या सोनिया जी रेप रोक लेंगे? या सोनिया जी ने अभी सोनिया जी के शासन है, सोनिया जी क्या रेप रोक पाई? या तमाम ऐसे मामले हुए, क्या सोनिया जी कानून व्यवस्था ठीक कर पाई?
हम्म, बिल्कुल।
या सोनिया जी से इसके लिए बात करेंगे? दूसरा, सोनिया जी जो है राजनीतिक मुद्दों में कभी,
और सर आपने देखा होगा राहुल गांधी जब गए थे तो महिलाएं वहां गाड़ियों से लिपट कर रो रही थी Manipur में, लेकिन फिर भी बस घूम के आ गए।
हाँ हाँ। जो भी, मगर आपको Manipur की पोजीशन बता दें, ये घटना अभी तक क्यों दबाई रखे गई और ये घटना अभी क्यों लाई गई?
हाँ। हम्म।
दूसरी बात, अभी ये दो महीने तक क्या कर रहा था विपक्ष?
बिल्कुल।
विपक्ष एक एक चीज़ पता लगा लाता था। ये लगे थे और चीज़ों में लगे थे तेईस दलों में। ये चार मई से चार जून और चार ये जुलाई हो गया, बीस जुलाई है, क्या ये हाथों में चूड़ियाँ बांध के बैठे थे कि पैरों में घुंघरू बांध लिए थे?
बिल्कुल।
इतनी बड़ी घटना हो गई, ये लोग क्यों साइलेंट थे, क्यों नहीं पता लगा पाए? इसका मतलब ये जनता के नेता नहीं, ये लगे हैं कुर्सी को, कुर्सी की दौड़ में लगे हुए हैं सब लोग। अब Manipur में आप अभी तक क्या करते रहे?
और ये घटना सार्वजनिक रूप से घुमाया, वहाँ सब लोगों का वीडियो भया, सब जगह गया। दूसरी बात Manipur में बता रहे हैं, Manipur का हकीकत ये है कि इसमें चाइना का हाथ है और चाइना की तरफ से वो लोग ये नहीं चाहते भारत चूँकि डेवलप हो रहा। मैं आपको बता रहा हूँ किसी समय ये पोजीशन है, मैं उन एरियो में गया हूँ, अरुणाचल प्रदेश में कोई रोड नहीं थी, जम्मू कश्मीर में कोई रोड नहीं थी।
हम्म। हाँ।
जो शंकराचार्य जी सीढ़ी चढ़ा गए थे उत्तराखंड में, केदारनाथ में, ये उसमें रोड नहीं बना पाए थे, कभी साइकिल नहीं चढ़ा पाए थे भारत सरकार।
हम्म।
अब यह है कि वहाँ पे उत्तराखंड में भी, लेह लद्दाख में भी, और उसमें लेह मनाली रोड, इधर अरुणाचल प्रदेश में, इधर Manipur में, इधर मिजोरम में और इधर उसमें नागालैंड में अब रोडें बनी। पहले अब ट्रेन तक पहुंच गई है इन जगह।
हम्म।
ताजुब ये उन्होंने लेक ऑफ ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है उसको दुरुस्त कर दिया है Modi ने।
हम्म।
ये श्रेय Modi को लुक ईस्ट का, चूँकि उनका चाइना इस बात से चिढ़ता है।
ठीक।
मैं आपको बता रहा हूँ, मैं गया हूँ, चूँकि कई बार गया हूँ, अफसोस ये होता है इन राज्यों में जाने पे परमिट लेना पड़ता था। हमारी कई बार बहस हुई, कई बार बहस हुई।
हम्म।
मैं आपको बता रहा हूँ कि बांग्लादेश और यूपी की सीमाएं पहले ये जितने थे इनका त्रिपुरा का, इन सब की जो सीमाएं असम वगैरह की, इसमें कोई बाउंड्री नहीं थी।
हम्म।
कुछ भी हो, कैसे बाउंड्री हो गई, ये एक ताजुब बात, ये Modi का कमाल था। ये सब चीज़ें चाइना देख रहा है, यहाँ पे अलगाववादी वो है। दूसरी बात, वहाँ के लोग जो पहले थे वो दूसरी जगह से ऑर्गेनाइज होते थे।
हम्म।
ये सच है कि लालडेंगा के भी यही पोजीशन तो है क्या कि मिजोरम, Manipur, इन सब जगह तक क्या था कि बाहर की कंट्रियों के लोग उनका छाया हुआ है, दूसरी मशीनरीज वहाँ पर हैं और उनका एक प्रकार से कब्जा था। ये भारतीयता से जुड़ने ही नहीं दे रहे थे।
हम्म।
अब आपको बता रहे हैं कि एक इरोमा वो अनशन कर रही थी, बहुत भली लेडी थी, उनको मिसगाइड किया गया, वो अस्फा के खिलाफ बेचारी अनशन करती नहीं, फिर वो मुख्यमंत्री बनने को उसमें थी, चुनाव भी लड़ी वहाँ किसी ने, बाद में उन्होंने एक्सेप्ट किया कि ये लोग उनको ब्लैकमेल कर रहे थे और पूरा उस तरह को इमोशनली ब्लैकमेल करके उनको अनशन में बैठा रहे थे। रोमा जी का नाम सुना होगा, सबसे लंबा हुआ। तो इन लोगों का कुछ ऐसा कर दिया इन लोगों ने, ये वास्तव में निश्चित तौर पे एक बड़ी साजिश है और ये भारत को बदनाम करने की साजिश थी।
हाँ। ठीक है।
और ये सत्र के पहले लाया गया, क्या ये मई में नहीं लाया जा सकता था? मई में BJP को घेर सकते थे।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
और ये ममता बनर्जी अब क्यों जाएंगी, अभी तक क्यों नहीं गए, क्यों नहीं पता लगा?
हाँ। हाँ।
इनकी वहाँ पार्टी है, वहाँ कार्यकर्ता हैं, ये प्रधानमंत्री बनना चाहती हैं उन्हीं सात बहनों के, सात राज्यों के उसमें।
जी।
हम आपको बता रहे हैं ये निश्चित तौर पे साजिश है और अगर मुख्यमंत्री को हटाना चाहे तो हटा ले, मगर उससे नहीं होना ये चाहिए, वहाँ पे कड़ाई होनी चाहिए, अस्फा और ज़्यादा तेज़ी से लगाना चाहिए वहाँ पर।
ठीक है। हम्म।
और वहाँ पे पुलिस बल को, चूँकि पुलिस को छूट नहीं, अगर वहाँ पे जो फोर्सेस हैं वो जा कर के बहुत कड़ाई कर दें, देखते ही गोली।
जिस दिन हो जाएंगे उस दिन वो समस्या सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि वहाँ पे बाहरी लोगों ने अपने मकान बना लिए, बहुत सक्षम है। इधर क्या हुआ था कि जो आदिवासी ये भी सब लोग सक्षम हो रहे थे और जो मूल भारतीय थे, मूल भारतीयों को वहाँ क्रैश किया जा रहा। हकीकत ये जो राष्ट्रवादी लोग हैं उनको वहाँ पे रौंदा जा रहा, वो लोग आर्थिक रूप से ये थोड़ा सा अपने को संगठित हुए तो उनके साथ ये इस तरह का होता है। मगर ये जो घटना है दो महिलाओं की, ये साजिशन है सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट को बदनाम करने के लिए।
ठीक है, तो देखिए ये सभी खबरें यही लगभग आ रही हैं कि ये साजिश के तहत हुई है और जिसमें गुनाहगारों को सख्त सजा मिलनी जरूरी है। अब देखिए इसमें केंद्र सरकार क्या हस्तक्षेप करती है देखने वाली बात होगी, लेकिन फिलहाल ममता का बयान वायरल हो रहा है कि पश्चिम बंगाल में ममता ने कुछ नहीं किया, लेकिन अब मणिपुर पर ममता को इतनी दिक्कत क्यों हो रही है। बने रहिए, जो भी आपकी राय जरूर रखें। बहुत शुक्रिया।